हेलो गाइस, आज हम बनाने जा रहे हैं मटर की कचौरी और आलू की सब्ज़ी। ये बहुत ही झटपट बन जाती है और खाने में बेहद स्वादिष्ट लगती है। मटर मार्केट में खूब आ रही है, क्यों ना मटर की रेसिपी बनाई जाए। इसके लिए हमने एक कप मटर ले ली है, दो हरी मिर्च और एक अदरक का टुकड़ा ले लिया है। अब हम इसको मिक्सी के जार में डाल के पीस लेंगे और इसका हमने एक दरदरा पेस्ट बनाकर ही तैयार करना है। ये हमने पीस ली है और ये दरदरा पेस्ट बना के ऐसा तैयार कर लेना है। चलिए हम इस, अब हम आलू की सब्ज़ी भी बना लेते हैं फटाफट। हमने एक कढ़ाई में तेल डाल दिया है, इसमें हम थोड़ा सा जीरा डाल देंगे, थोड़ा सा हींग डाल देंगे। जैसे ही जीरा चटक जाएगा हम इसमें टमाटर की प्यूरी डाल देंगे और इसमें थोड़े से मसाले ऐड कर देते हैं, जैसे धनिया पाउडर, लाल मिर्च, हल्दी पाउडर और नमक स्वादानुसार। ये सब डालने के बाद हम इसमें कस्तूरी मेथी डालेंगे क्रश करके हाथ से। इससे बहुत ही अच्छा फ्लेवर आएगा आलू की सब्ज़ी में। और हम इसको जब तक भुनेंगे जब तक ये तेल ना छोड़ दे। देखिए इसका रंग भी बदल गया है टमाटरों का और तेल भी छोड़ दिया है। अब हम उबले हुए आलू को हाथ से मैश करते हुए कढ़ाई में डाल देंगे और उसको अच्छे से मसालों के साथ मिक्स कर लेंगे। जब ये अच्छे से मिक्स हो जाएँगे तो हम इसमें दो गिलास के करीब पानी डाल देंगे और चलाते हुए इसको ढक के दस मिनट पकने देंगे लो मीडियम आंच पे, जब तक हम मटर की फीलिंग को तैयार कर लेते हैं। एक फ्राई पैन में हम थोड़ा सा तेल डाल देंगे। जैसे ही तेल गर्म हो जाएगा उसमें हम जीरा और थोड़ा सा हींग डाल देंगे और थोड़े से मसाले ऐड कर देते हैं, जैसे लाल मिर्च पाउडर, थोड़ा धनिया पाउडर और थोड़ा सा हल्दी पाउडर और नमक स्वाद अनुसार। ये सब डाल के अच्छे से मिक्स कर देंगे और इसको चलाते हुए अच्छे से भून लेंगे मसालों को और इसमें हम मटर डाल देंगे। ये हमने मटर का पेस्ट इसके अंदर डाल दिया है और थोड़ी देर इसको भून लेंगे। थोड़ा ये ड्राई कर लेंगे इसका पेस्ट को। और ये मटर हमारी थोड़ी सी भुन गई है, जैसे ही भुन जाएँगी इसमें हल, इसमें थोड़ा सा हम गरम मसाला और खटाई डाल देंगे। ये हमने डाल दी है और इसको हम चला लेंगे। थोड़ी देर भूनने के बाद हम इसमें हरा धनिया भी ऐड कर देंगे। इससे बहुत अच्छी खुशबू आएगी, कचौरियों में बहुत अच्छा फ्लेवर आएगा। और हम इसको भून लेते हैं। फीलिंग हमारी बनके तैयार हो गई है मटर की और इधर आलू की सब्ज़ी भी बनके तैयार हो गई है। अब इसमें हरा धनिया डाल देते हैं, थोड़ा सा गरम मसाला डाल देंगे। आलू की सब्ज़ी भी बनके तैयार हो गई है। चलिए अब हम डो बना लेते हैं। इसके लिए हमने दो दो कटोरी आटा लिया है और अजवाइन ली है, क्रश करके डाल दिया है और स्वाद अनुसार नमक ले लिया है, एक चम्मच तेल ले लिया है। आटे में डाल देंगे इसको हम पानी की सहायता से डो लगा लेंगे इसका। हम पानी थोड़ा थोड़ा डाल के स्मूथ डो बना के इसका तैयार कर लेंगे। ये हमारा स्मूथ डो बन जाएगा। ये देखिए ऐसे हम गूँथेंगे हाथों से, हल्के हाथों से इसको अच्छे से मिक्स करेंगे पानी को और ये आटा हमारा बन के तैयार हो गया है। ऐसे पतला आटा हमने बना के तैयार कर लेना। फिर हमने लोइयों को तोड़ लेने हैं। तोड़ लेंगे और इसको हम लोइयों को अच्छे से फैला के कटोरी जैसी शेप दे देंगे। अब हम फीलिंग भरेंगे मटर की, जिससे कि हमारी मटर की फीलिंग बाहर ना आए, हम थोड़ी फीलिंग भरेंगे और उसको हाथ से दबाते हुए ऊपर से फोल्ड कर देंगे। इसी प्रकार से हमने ये अच्छे से लोई बना ली है और ऐसे ही हम दूसरी लोई को भी तैयार कर लेंगे। एक कटोरी जैसी शेप देंगे और इसमें हम थोड़ी सी मटर रख लेंगे, मटर की फीलिंग को इसके अंदर रख लेंगे। ये देखिए हमने फीलिंग रख दी है। इसको हम अंदर से दबाते हुए और बाहर की तरफ़ से फोल्ड कर देंगे। ये हमारी मटर की फीलिंग भी बन के भर के तैयार हो गई है। लोई हमारी भर के तैयार हो गई है। अब इसको हम बेल लेते हैं। हमने कचौरियों को सेप देनी है पूरी जैसी। हम पूरी जितना बड़ा बेलेंगे और हल्के हाथों से बेलेंगे जिससे कि हमारी पूरी में से फीलिंग बाहर ना आए। ये दूसरी पूरी भी हम बेल लेते हैं और इसको हल्के हाथों से बेलेंगे जिससे कि फीलिंग हमारी बाहर ना आए। अब तेल भी हमारा अच्छा गर्म हो गया है कढ़ाई में। अब इसको हम कचौरी को डाल देते हैं इसमें और इसको हम थोड़ी देर होने देंगे। उसके बाद हम कलछी से दबाते हुए हल्के हाथों से इसको पलट देंगे। ये देखिए, जैसे हम पलटेंगे धीरे धीरे पूरी कचौरी हमारी फूलने लगी है। हम दूसरी कचौरी भी डाल देंगे। इतने हम इसको गोल्डन ब्राउन होने तक सेकेंगे सेकेंगे और दूसरी पूरी को भी हम इसको पलट देंगे। जब तक ये गर्म होगी, हम इसको भी पलट अलट पलट के सेक लेंगे। दोनों तरफ़ से सेक लेंगे। ये पूरी हमारी फूल के तैयार हो गई है कचौरी और ये देखिए कितनी अच्छी बन के तैयार हुई है। ऐसी हम दूसरी पूरी को भी, बाकी कचौरी को भी बना के तैयार कर लेंगे। ये देखिए हमारी कचौरी और आलू की सब्ज़ी बन के तैयार है। अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you for watching.